मणिपुर में स्थिति तो गंभीर है, लेकिन ये केवल मणिपुर में बोला। जरा ये देखिए कि मणिपुर में मोदी फेल, ये जरा बड़ा और करके दिखा दीजिए मनीष जी, फिर मैं आज इसी इसी के ऊपर मैं बताता हूँ ये किस तरह के झूठे लोग हैं, कितने बेईमान लोग हैं, कितने बेशर्म लोग हैं। ये कह रहा हूं मणिपुर में मोदी फेल, और मैं ये कह रहा हूं मनीष जी कि मणिपुर में मोदी ने इतिहास रच दिया है। दर्शकों से, दर्शक भी संभवतः कुछ लोग चौंकेंगे कि मैं कह क्या रहा हूं। ये आदमी सरासर झूठ बोल रहा है, ये बेईमानी कर रहा है, ये बेशर्मी कर रहा है, और ये उसी तरह की बेशर्मी कर रहा है जिस तरह की बेशर्मी इसने तब की थी जब इसका भाई वो गैंग रेप में पकड़ा गया था और सात महीने तक इसने उसकी कोई खबर नहीं दिखाई थी कि वो फरार है किसी गिरहकट की तरह, चोर गिरहकट भाग जाते हैं, पुलिस उसका पीछा करती है। तो सात महीने तक गैंग रेप में, बलात्कार में इसका भाई नामजद और वो फरार था, कांग्रेसी वकील उसके लिए दंड पेल रहे थे।
ब्रजेश ब्रजेश पांडे इसका सगा सहोदर भाई था।
सा, सगा भाई, सगा भाई, इसका सगा भाई, और ये सात महीने इसने चुप्पी साध ली थी। और वैसे ही आज ये फिर बेशर्मी और बेईमानी पर उतर आया। और ये ये क्योंकि rahul gandhi कल बहुत बुरी तरह से फंस गया है, अभी उस पर हम लोग बात करेंगे। तो ये आया कि मणिपुर में मोदी फेल। मैं दर्शकों को जरा मनीष जी कुछ बताता हूँ, केवल कुछ आंकड़े हैं, वैसे तो पूरा समय निकल जाएगा। कि मैंने कहा ना कि मणिपुर में मणि प्रधानमंत्री मोदी ने इतिहास रच दिया जो कभी नहीं हुआ था, वो अब मणिपुर में हो रहा है। हिंसा तो वहां पर छोड़ दीजिए मनीष जी।
ये नैरेटिव बदलने वाली बुढ़ियाओं का गैंग भी है, ये सब भी उतरे।
हाँ जरा, हाँ ये, ये देखिए मनीष जी,
चुपके से बम मारना है मणिपुर में, सीएम के कथित आपत्तिजनक बयान का टेप लगा द वायर के हाथ। और ये अपने
हाँ ये देखिए, ये इसने इसने कहा कि ये हमारे पास नया टेप है, और ये और ये फिर केंद्र सरकार की बात आ जाएगी कि ये क्या इन लोगों पर कोई एक्शन क्यों नहीं होता है। ये जरा उस वो पूरी दिखाइए मनीष जी, उसके जो बगल वाली है वो 20 तारीख को, 20 अगस्त को वो एफ आई आर दर्ज हो गई थी मणिपुर में, और प्रधान मुख्यमंत्री के आवाज मुख्यमंत्री द्वारा कराई गई थी कि हमारे नाम से एक फर्जी टेप चल रहा है जिसको एडिट भी किया गया, काटा छाटा गया है, और वो गलत है। ये पूरा देखिए क्या लिखा है, Biren Singh alleged audio clip, state government registered FIR, government से क्लिप डॉक्टर्ड। ये बहुत, ये 20 और ये 20 तारीख को ये हो, हो गया था, और उसके बाद ये ये 20 तारीख को यहाँ एफ आई आर देखिए इसकी डेट भी पड़ी नीचे, ये 20 अगस्त का है, तो 20 अगस्त को ये खबर आ चुकी थी कि इन्होंने डॉक्टर्ड क्लिप लगाई है, दो, दो, दो महीने लगाई इसीलिए वो वीडियो, और वो, वो वहाँ के news चैनलों के हैं मणिपुर के। लेकिन उसके बाद बोल दीजिए इसकी, अब ये बगल वाली बुढ़िया की दिखाइए जरा, ये जो खानम बुढ़िया है, ये ये 22 तारीख को मनीष जी उसी क्लिप को ये लोग दिखा रहे थे।
तो 20 तारीख को वहां पे एफआईआर होने के बावजूद ये 22 तारीख को दिखा रहे थे और इनके खिलाफ आज तक कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई, अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो ये ये कौन सा राजकाज चल रहा है ये मेरी समझ में नहीं आता और इसीलिए इनके हौसले इतने
बिल्कुल, ये तो सीधे दंगा भड़काने की साजिश है, इस पे तो तत्काल प्रभाव से एफआईआर होकर के अंदर करना चाहिए इन लोगों को।
मैं, मैं इसीलिए मैंने मनीष जी वो स्क्रीनशॉट लगाए हैं कि 20 तारीख को जब एफआईआर हो,
नहीं, इसे कौन सा मैग्सेसे अवार्ड मिला है कि चलो सुना है हमने कि कई लोग बताते हैं मुझे, कई मेरे वामपंथी साथी जो बहुत क्लोज है उनने मुझे बताया कि ये अवार्ड इसीलिए दिया ही जाता है कि इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, और ये अवार्ड इसीलिए दिया जाता है कि तुमको उस देश के खिलाफ षड्यंत्र करना है। तो इस बुढ़िया को तो मिला नहीं है, फिर इसके लिए क्यों नहीं कार्रवाई हो रही है? ये तो बड़ा कमाल की बात है कि खुलेआम दंगा कराने की साजिश हो रही है।
खुलेआम दंगा कराने की साजिश हो रही है, दो, दोनों तारीखें गवाही है, लेकिन उसके बाद भी ये बैठे हैं। अब आता हूं मनीष जी, जो पाड़ा ने उसने कहा कि मोदी मणिपुर में फेल, और मैं ये कह रहा हूं कि मणिपुर में मोदी ने इतिहास रच दिया है, जो जो कुछ स्थिति उसके बाद कह रहा हूं। तो दर्शक जरा समझे कि ईबो भी वहां पे 2005 से 2005 के 2002 से 2017 2002 से 2017 तक वहां पे मुख्यमंत्री ईबोबी सिंह थे congress के, यानी लगातार तीन टर्म वहां पे congress की सरकार रही। दो और ये समय याद रखिए 2002 से 2017 तक। और अब जरा समझिए कि उसके बाद जो वहां के गृह मंत्रालय के आंकड़े जो बता रहे हैं कि 2005 से 2013 की तुलना में 2014 और 2022 के बीच पूर्वोत्तर राज्यों में समग्र सुरक्षा स्थिति में काफी सुधार हुआ है, जिसमें उग्रवाद की घटनाओं में करीब करीब समझिए जो दो हजार चौदह से 2022 के बीच जितनी घटनाएं हुई हैं उससे 200 परसेंट ज्यादा घटनाएं मनीष जी 2005 से 2013 के बीच में हुई थी, 200 परसेंट। और अब जरा अभी आपको संख्या बताऊंगा तो आप चौंक जाएंगे। ये ये जो पाड़ा है इसके मुंह पर जूते की तरह है ये जो मैं अब आंकड़े बताने बताऊंगा आज, थोड़ा ही सा बताऊंगा आज कि 2014 से 2022 के बीच में मनीष जी तीन हजार दो सौ अड़तीस घटनाएं हुई, हिंसक घटनाएं कह लीजिए, आतंकवादी घटनाएं कह लीजिए, जो भी कहिए, तो हिंसक घटनाएं हैं वो यही लिखा गया है कि 2014 से 2022 आठ साल में जो, और, और ये मणिपुर में अभी क्यों तेजी पकड़ा है अभी बताऊंगा कि आठ साल में 3238 जो घटनाएं हुई थी वो मनीष जी 2005 से 2013 के जो आठ साल थे जो कांग्रेसी शासनकाल था वहां पर भी, केंद्र में भी और मणिपुर में भी वो घटनाएं थी दस हजार दो सौ चार। जरा गौर करिए, तीन हजार दो सौ अड़तीस घटनाएं जो अब मोदी के शासनकाल में हुई है और वो congress के शासनकाल में उन घटनाओं की संख्या थी दस हजार दो सौ चार, यानी दो सौ परसेंट बड़ी ज्यादा थी हो रही थी घटनाएं उस दौर में। और ये पाड़ा कह रहा है कि मणिपुर में मोदी मोदी फेल। अभी और बताता हूं, इसके मुंह पे काली पोतता हूं मनीष जी। दो हजार दर्शक ये भी जाने कि जो सुरक्षा बलों की मनीष जी मृत्यु हुई वहां पे, सुरक्षा बलों की, सुरक्षा कर्मियों की मृत्यु हुई थी, वो करीब करीब समझिए दो, वो भी 200 परसेंट, वो उसमें भी करीब करीब 200 परसेंट ज्यादा सुरक्षाकर्मी वहां जान उनकी जा रही थी जिस समय congress की सरकार थी। उनका जरा आंकड़ा सुन लीजिए कि 2005 से 2000 2014 से 2022 के बीच में मनीष जी कुल 128 हमारे सुरक्षाकर्मी शहीद हुए थे, 128। याद रखिए दर्शकों से कहूंगा ये ये आंकड़ा कि 2014 से 2022 में 128 हमारे सुरक्षाकर्मी शहीद हुए और 2005 से 2013 के बीच में तीन सौ सत्तानबे, यानी ये करीब करीब ढाई तीन सौ परसेंट ज्यादा है। ये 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 congress का शासनकाल था जिसको बता रहा कि मोदी फेल मणिपुर में। तो ये आ, आ, आपने वो घटनाएं देख ली कि वो 200 परसेंट ज्यादा हो रही थी हिंसक घटनाएं, हमारे जो ज, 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 जवान शहीद हो रहे थे वो करीब दो ढाई सौ परसेंट ज्यादा हो रहे थे। और जरा नागरिकों की मनीष जी मृत्यु दर, नागरिकों की मृत्यु दर तो मनीष जी आप सुनेंगे तो ताजुब करेंगे कि क्या कैसा नंगा नाच हो रहा था, हिंसा का कह लीजिए, मौत का कह लीजिए, ये कैसे यमदूत नाच रहे थे मणिपुर में, वो सुनकर आप दंग रह जाएंगे कि दो हजार चौदह से 2022, 2014 से 2022 में 420 लोगों की मौत हुई थी मनीष जी मणिपुर के अंदर, ये जो हिंसा खेल चल रहा है। लेकिन यही मौत जब 2005 से 2013 के बीच में थी तो वो दो हजार दो सौ अट्ठानबे यानी करीब करीब तेईस सौ समझिए, दो कम तेईस सौ, तो कहाँ 420 और कहाँ 2300, यानी करीब करीब आप पांच साढ़े पांच सौ परसेंट, यानी साढ़े पांच सौ परसेंट लोग नागरिक ज्यादा मरे, ढाई सौ परसेंट ज्यादा सैनिक वहां मरे और 200 परसेंट से ज्यादा घटनाएं हुई वहां पे। ये ये हुआ congress के शासनकाल में। और ये बे, बे, बेशर्म और ये बेईमान आदमी ये आकर हमको आपको बता रहा है, ये कल वहां कल रात में नाच लहराते हुए वीडियो बना रहा था अपने चैनल पे कि मोदी मणिपुर में फेल। तो अब दर्शक ये तय करे कि मैं गलत कह रहा हूं या ये कह रहा था कि मोदी मणिपुर में फेल नहीं, मोदी ने मणिपुर में इतिहास रच दिया है। जो आप वहां पे हिंसा देख रहे हैं तो अब आप इससे समझ सकते हैं कि इससे पहले वहां हिंसा किस कदर हो रही थी और कितनी बुरी हालत में थी। और ये इस तरह के घर के भेदी और इस तरह के क्या कहूं इस आदमी के लिए, ऐसे आस्तीन के सांप, इनको झेलते हुए किस तरह वहां काबू किया जा रहा है मणिपुर में। तो मैं इसीलिए मणिपुर को लेकर कभी विचलित नहीं हुआ। ये जो नंगा नाच करते हैं कि मोदी क्यों नहीं जा रहा, मोदी क्यों नहीं बोल रहा, वो भी अभी बताता हूं मनीष जी। तो ये तो केवल इस बात की स्थिति थी कि वहां पे क्या हुआ। और अब आ, एक आंकड़ा और बता दूं मनीष जी, उससे उसके बाद तो इस पाड़ा को कहीं चुल्लू भर पानी अगर नाली में मिले तो जाके डूब मरना चाहिए कि 2005 से 2015 ये ये मैं आज केवल आंकड़े लेके आया हूं, जब मैंने इसका देखा वो थंबनेल तो मेरा बिल्कुल खून जल गया कि 2005 से 2015 के बीच में मनीष जी 5500 लोग मारे गए हैं, 5500 लोग। ये congress का शासनकाल था। और 2015 अब एक साल ये मोदी के निकाल दीजिए तो उस एक साल में कोई ज्यादा नहीं, लेकिन 2005 से 2015 साढ़े पांच हजार लोगों की हत्याएं वहां पर हुई, उसमें सब शामिल हैं, नागरिक, सैनिक, मार ये ये कुकी और मैती सब शामिल हैं। तो जहां पर 10 साल में साढ़े पांच हजार मौतें हो रही थी, वहां योगी साल योगी मोदी शासनकाल में चार पांच सौ मौतों पर ये किस तरह से नाच रहे हैं, नंगा नाच रहे हैं, कैसा तांडव कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री क्यों नहीं बोल रहे, मोदी क्यों नहीं बोल रहे, अमित शाह क्यों नहीं बोल रहे। तो आप इसको जरा ये समझिए कि ये होता है इकोसिस्टम, ये होता है इकोसिस्टम कि जब साढ़े पांच हजार लोगों को मौत हुई मणिपुर के अंदर, तब आपने कभी सुना इन टेलीविजनों पर डिबेट, कभी आपने सुना इनके नेताओं को, प्रवक्ताओं को, इन बेशर्मों को कि वहां पे मणिपुर में साढ़े पांच लोग मार दिए गए दस दस साल में? नहीं सुना होगा आपने। तो जैसे पता ही नहीं चलता था कि मणिपुर इस देश में है भी कि नहीं है। तो ये ये साइलेंट किलर, ये वहां साढ़े पांच हजार लोगों, साढ़े पांच हजार लोग दस साल में, यानी साढ़े पांच सौ आदमी हर साल, साढ़े पांच सौ आदमी हर साल, रोज दो दो आदमी। और वो आदमी आ, आज जब समझिए दस साल के अंदर ज्यादा चार सौ थे तो आगे जोड़ दिए दो तीन सौ और पांच सात सौ लोग मरे होंगे। तो ये कैसा नाटक कर रहे हैं कि यहां से लेकर वो अमेरिका तक नाच रहा है, कैसे झूठ बोल रहा है। ये अपने आप में बताता है कि जो प्रधानमंत्री मोदी इकोसिस्टम की बात करते हैं, वो इकोसिस्टम कितना जहरीला है, कितना बेशर्म है और कितना बेईमान है, जिसका सरगना है ये आदमी जिसका मैंने अभी आपको थंबनेल दिखाया, ये इन पर बात नहीं करता।